Grid भी हम देखने की एक छोटे से तीन चार दिनों से रेंज में था। आज करीब डेढ़ दो परसेंट के आसपास की तेजी Power Grid के शेयर में हमें देखने को मिल रही है। एक परसेंट के आस की तेजी है इसमें। आ, सोनी Power Grid जरा बताइए दो सौ बासठ रुपए का भाव क्या यहाँ से ये शेयर चलेगा?
Power Grid काफी you know Sell हुआ है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो 258 सपोर्ट अगर होल्ड करता है तो थोड़ा सा बाउंस डेफिनेटली कर सकता है। रेजिस्टेंस उसका 270 272 के रेंज में जाके बन रहा है, तो यहाँ से 258 सपोर्ट के साथ 270 272 तक एक बार बाउंस कर सकता है। बट अगर ओवरऑल ब्रेक करता है 258 तो आपको और भी गिरावट नजर आ सकती है up to levels of 250। सो 258 काफी इंपॉर्टेंट है वो लेवल को वॉच करने।
से जो है, जो पावर रिलेटेड काउंटर्स हैं वो प्रेशर में है, जहां पे पीएफसी आरईसी फिर से गिरावट का शिकार हो रहे हैं। एक बार संतोष आपसे ही समझना चाहेंगे दोनों ही काउंटर्स को कैसे देख रहे हैं। देखिए पीएफसी 1.7% की गिरावट और आरईसी यहाँ पे भी 2% की गिरावट है। हालांकि एनालिस्ट और Experts तो इसको लेकर बुलिश हैं, पावर डिमांड को भी लेकर बुलिश हैं, बट चार्ट्स क्या बता रहे हैं कि क्या ये कमजोरी और गहरा सकती है?
यस, uh, अभी पीएफसी और आरईसी दोनों के चार्ट स्ट्रक्चर वीक ही हो रहे हैं। स्पेशली पीएफसी की बात करें तो ये अपने हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के नीचे फिसल चुका है। लग रहा है कि शायद सेकआउट फेज चल रहा है ये आखिर, uh, हम शायद लास्ट दौर में सेलिंग के तो नॉर्मली लास्ट uh, होता है दौर जब सेलिंग का, तो शायद स्पीड से सेलिंग होती है तो शायद सेलिंग बढ़ते नजर आ सकती है। तो आप अगर शॉर्टिंग करते हैं तो आपके लिए 370 का स्टॉप लॉस रहेगा, लेकिन पैनिक में आपको कभी ये पीएफसी आपको 333 के आसपास मिलता है तो एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगी। आरईसी की बात करें तो ये अपने एग्जैक्ट 100 डे मूविंग एवरेज के आसपास है। अगर ये बचाने में कामयाब हो जाता है 415 तो रिकवरी की उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन इन केस अगर ये 415 ब्रेक करता है <coughs> सॉरी 415 ब्रेक करता है तो एक 390 का डिप देखने को मिल सकता है, वो एक री एंट्री के लिए एक अच्छा मौका होगा।
नीचे आ, के स्तर बता रहे हैं संतोष, जहाँ पे पीएफसी अगर 333 के लेवल्स दिखाता है तो वहाँ पे एक अच्छा मौका हो सकता है। फिलहाल मार्केट खुलने के बाद ही ये दोनों काउंटर्स में गिरावट गहरा रही है, चार्ट स्ट्रक्चर भी कमज़ोर है। देखते हैं सेकेंड हाफ में कोई रिकवरी आती है या नहीं। इसके अलावा कुछ और ऑटो एंसिलरी स्पेसेस में से जमुना ऑटो, ये काउंटर रुकने का नाम नहीं ले रहा है। और एक बार कुछ आपसे समझना चाहेंगे, देखिए पंजाब बेस्ड कंपनी है ये और साथ ही ओवर द इयर्स इसने आ, एक ग्रोथ रेट जो है अपना उसको मेंटेन करके रखा है। ना बहुत ज़्यादा एक्सेप्शनल ग्रोथ है, ना उस ग्रोथ के पैरामीटर्स में कोई गिरावट आई है और स्टॉक प्राइस की चाल भी एक्चुअली उसी तरीके से देखने को मिली है। हाल फिलहाल एक थोड़ा जंप ज़रूर दिखा रहा था, पर कुछ चार्ट्स पे आपको कैसा लग रहा है? क्योंकि मैं देख रही थी मार्केट में जितना भी सेल ऑफ या गिरावट आई आ, कल परसों में इसने फिर से अपना एक मोमेंटम जो है वो शुरू कर दिया है। आ, क्या यहाँ पे एक पोजिशनल बेट लेनी चाहिए?
So Srishti, on a lighter note, I know ये आपका डोमेन है and you can throw a lot more light on uh, this, on how the stock is <laughs> performing and what all is going on behind the scenes. I think आपने एक बहुत ही अच्छी समरी भी दे दी है इसकी, you know, from a fundamental standpoint. अब उसी को बैक करते हुए अगर मैं टेक्निकल व्यू भी दूं तो you're right, इस स्टॉक में जो रिकवरी आई है ये बहुत काबिल तारीफ है। यहाँ पे वॉल्यूम्स थोड़े से और अगर ज्यादा होते तो कन्विक्शन जो है ये और स्ट्रांग होता, but nevertheless basis you know the relative strength and the kind of you know crossovers that we've seen, मुझे लग रहा है यहाँ पे बिल्कुल एक positive you know trade, long trade जो है ये लिया जा सकता है। 137, 138 का जो न्यू हाई था, मुझे लग रहा है वो इजीली यहाँ पे क्रॉस होता हुआ नजर आएगा। प्लस इस पूरे स्पेस में ही हम एक पॉजिटिव ट्रैक्शन देख रहे हैं फंड हाउसेस की तरफ से, तो शायद वो भी इसके लिए positive you know news flow के तौर पे एक्ट करेगा। तो 140 का आप एक टारगेट लेके चले, वो क्रॉस होगा तो आई थिंक यहाँ पे 155 का अगला टारगेट होगा। पोजिशनल स्टॉप लॉस जो है इसका 115 के करीब आता है। तो all in all the setup is nice, there is also the sector you know focus that you know this will benefit from. तो जमुना ऑटो को बिल्कुल लॉन्ग साइड के लिए अपने रेडार पे रखें।